हो गया, हो गया, स्टार्टेड। ओके, गुड आफ्टरनून। दिखाई दे रहा हूँ? Good evening. हेलो हाय मत करो यार। हम्म, हाय हाय तो मत करो एटलीस्ट, हेलो हेलो तक तो ठीक है, राइट? ओके, फॉर्मूले, हाँ ऑरेंज शर्ट, नमस्ते। सारे क्वेश्चन हो गए ना? Ram Ram. Rajat, Sonali, good evening. Krishna, Kushagra, Kamaldeep, Ritesh. आ, wait अभी स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। Exercise 14, right? हम्म, 14 लास्ट क्लास में डिस्कस हुआ था आई थिंक। नहीं 15 करना है, 1 5। Okay, question 1 to 5, no doubt. 1 2 5, no, good. 6 to 10, up to 10, any doubt? Question number 6, ठीक है। अरे बिल्कुल लल्लू क्वेश्चन है यार। हम्म, बहुत बहुत ज़्यादा इजी था। 7 भी पूछ रहे हो, 6 भी पूछ रहे हो, तो कोई एक पूछो ना यार, दोनों क्यों पूछ रहे हो, है ना? क्या क्या हिंट आ रहा है बताओ, कोई फील दो मुझे इस प्रॉब्लम का। वेट, दिस इज कॉस। मेरे ख्याल से वन साइडेड थॉट है ना? हाँ बिल्कुल, सभी लोग कह रहे हैं one sided thought, product into sum, तो उस रीजन से 2 बैलेंस कर दिया बस। अब तो बहुत इजीली हो जाता है, अब तो तुम कंफर्टेबल हो। 2 cos cos is cos plus cos, Three theta by two plus five theta by two minus again cos plus cos, कितना डिफरेंस आएगा? Nine theta by two minus, तो I think three theta by two, और सम कितना आएगा? Fifteen, fifteen theta by two. तो इजीली क्लिक कर गया कि this get cancelled. Now once again sum into product, अब की बार मानते हो कॉस माइनस कॉस, है ना, there was something different in this formula. लोगों को क्लिक किया कि सर इस फॉर्मूले में कुछ डिफरेंट था। Two sine sine is okay, but C minus D के बजाय D minus C by two, है ना, तो D minus C by two कितना हो गया? Fifteen minus five by two कितना हुआ रे? Ten by two, five, five theta by two, समझ पा रहे हो गया ना। Then C plus D by two, ten, ten by two, five theta, आ गया आंसर, है ना, मैच कर गया। अब तुमको लगता नहीं जिसने सेवेंथ पूछा है उसको लगता नहीं कि सर एग्जैक्टली यही आइडिया सेवन में लगा दो। तो चलो अब मैं एक स्टेप कम लिख रहा हूं, है ना, वो टू साइन साइन तुमने लिख लिया है ना, टू साइन साइन, तो कॉस माइनस कॉस। अब मानते हो कि सर इस फॉर्मूले में कुछ डिफरेंट था, टू साइन साइन, है ना, बार बार रिपीट करो एक ही बात को कि कुछ कुछ फर्क था इसमें। I think difference वाली टर्म पहले थी, A plus two B minus A minus sum cos A plus B, है ना, तो sum that is two A plus two B. अब तो मेरे ख्याल से गारंटी सारे फॉर्मूले याद हो गए तुमको, है ना। Minus again two sine sine, चलो ब्रैकेट लगा देता हूं, ठीक है, टू साइन साइन, तो अगेन कॉस माइनस कॉस, तो I think difference का टर्म पहले आता है। So cos of two A minus cos of sum which is two B plus two A, एकदम आसान है, राइट। तो देख पा रहे हो कि this term get cancelled, तो now left with half cos two B minus two A. अब तो तुम समझदार हो कि once again cos C minus cos D, तो I think two sine, you remember the difference कि सी माइनस डी नहीं, D minus C by two, so it become A minus B into sine of sum by two B plus A. वो टू मैंने कैंसिल कर दिया, वेरी इजी।
अब ये जो टेन पूछ रहा है कोई, तुमको लगता नहीं टेन में ब्लाइंडली यही लिखते, चलो ओरल करेंगे, हाँ ठीक है, ये तुमने अच्छा किया, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो ओरल सुनते हैं, कॉस ए लिखते जाओ अपनी कॉपी में, cos A minus cos three A plus, cos three A minus cos nine A, सही जा रहा हूं मैं? तो तुम्हारा कॉस थ्री ए कट गया है ना, then cos nine A minus cos seventeen A, तो मानते हो कॉस नाइन ए भी कट गया, तो क्या तुमको दिखा कि sir finally cos A minus cos seventeen A, बाकी सब कैंसिल। कुछ, कुछ समझ आया? तो numerator only remains cos A minus cos seventeen A. बस अब तुम तो समझदार हो, ऐसा ही डिनोमिनेटर में स्टार्ट हो जाओ। अब अगर तुमको डिनोमिनेटर में तुम सारे फॉर्मूले अगर two sine A cos B पढ़ते हो, ठीक है, कि two sine A cos B, तो देखो पहला टर्म क्या बनेगा, क्योंकि तुमने ए है ना, तो मानते हो sine A plus B which is A plus two A three A minus, sorry plus sine A minus B, तो मानते हो sine A minus B sine of minus A बन गया। तो कुछ समझ में आया कि सर वो sine A plus B plus sine A minus B लगाया, तो फर्स्ट टर्म में sine three A plus sine of minus A, तो क्या वो माइनस साइन ए नहीं बन गया? क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है, तो चलो फटाफट लिख देता हूं, जो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं डिनोमिनेटर लिखता हूं यार, टू से मल्टीप्लाई करके, sine A plus B plus sine A minus B, that comes out sine of minus A, तो I think sine of minus A को माइनस साइन ए लिख दो, ठीक है, कुछ दिमाग में गया, बस इसी तरह से कंटिन्यू करते जाओ। Sine three A cos six A, तो it will come out sine A plus B is sine nine A plus sine A minus B, that is sine of minus three A, तो sine of minus three A is minus sine three A, सही, plus two sine A cos B again, तो sine of sum sine of seventeen A plus sine of plus sine of minus nine A, तो sine of minus nine A will write minus sine nine A, है ना, thirteen minus four is nine. और न्यूमरेटर में भी तुम लिख ही चुके थे कि न्यूमरेटर तो ज़्यादा आसान था, cos of difference minus cos of sum, cos three A minus nine A, cos difference nine A minus cos of sum. बस, तो यू कैन फाइंड ईजिली कि ओनली कॉस ए रिमेन, सब कट गया, minus cos seventeen A over, यहाँ भी देख लो cancellation, sine three A cancel, nine A cancel, only remains seventeen A minus sine A. Apply कर दो एक बार और, cos C minus cos D, कुछ डिफरेंट था इस फॉर्मूले में, two sine seventeen minus A by two eight A sine A plus seventeen A by two, nine A, denominator two sine seventeen A minus A by two cos seventeen plus, है ना, समझ गए, नाइन ए कैंसिल, इतना रिड्यूस हो रहा है answer ten nine A. Eleven to fifteen, eleven to fifteen. Om अब नाइन को रहने दो, है ना, नाइन को तुम एक स्टेप भी तुम लिखना ही नहीं चाहते हो यार, है ना, इतना इतना भी मतलब कहते हैं ना पुअर नहीं होना चाहिए अपने को कि सर हमसे तो पेन चलता ही नहीं है। ठीक मनीष, इतने सारे क्वेश्चन कर दिए प्रोडक्ट इनटू सम के, उसके बावजूद तुम्हारा दिमाग अभी तक नहीं चल पा रहा है कि two sine A minus C cos C को लिखना चाहिए two sine A, sorry two sine A minus C cos C is sine A plus sine of A plus B plus sine of A minus B. तो sine of first term is A plus sine of difference, तो that is A minus two C, तो sine A minus two C तो कट गया। ठीक है, इतना बड़ा गधा कोई कैसे हो सकता है कि इत-, इतना नंबर ऑफ क्वेश्चन कर रहा हूं फिर भी उस पर से बचे हुए क्वेश्चन निकाल निकाल के पूछ रहे हैं। अप टू फिफ्टीन, सेवनटीन फिफ्टीन के बाहर है अभी, फिफ्टीन तक में ट्वेल्व, चलो ट्वेल्व। अरे सब एक ही जैसे क्वेश्चन है सारे के सारे, कोई अंतर नहीं है किसी में भी। अब तो हटाओ, स्पेस भी खराब नहीं करेंगे, है ना, कि सर वो स्लाइड मत वेस्ट करो।
Two cos A cos B. अरे एक सेकंड, नया फॉर्मूला लगाना चाहोगे? नया फॉर्मूला नहीं, नया फॉर्मूला नहीं। अच्छा तुम लोग कॉस टू ए को लेकर के परेशान हो ना कि टू ए कैसे आएगा, तो चलो फिर नया फॉर्मूला मत लगाओ, तुम तो वही करो जो करते आ रहे हो। Two cos A cos B is, uh, cos of A plus B, कितना हो गया 72, plus cos of A minus B. मेरे ख्याल से cos of minus two A को मैं ओनली कॉस टू ए लिख सकता हूं। कुछ लोग समझ रहे मेरी बात को? हम्म, then again cos of two cos A cos B again, तो cos of A plus B 108 degree ना, cos of 108 degree plus cos of A minus B become two A. तो यार कॉस 108 तुमको रिडक्शन फॉर्मूला आता है, डोंट यू थिंक कि this angle is 180 minus 72, and now I think you understand कि this will come out minus cos 72, तो बस कैंसिल हो गया answer cos two A. Up to 15 done, up to 17, ठीक है। 16, आ, वो वर्साइन तो करना ही नहीं था, मैंने 15 तो छुड़वा दिया था, है ना, कि versine not in syllabus. 17 किसी ने डाउट पूछा है ना, 17, 16 भी पूछा है, 16 एंड 17 क्विकली। 16 इतना तो क्लियर है कि सर हर क्वेश्चन प्रोडक्ट इनटू सम लगाते चले जाओ, है ना। Half two sine cos, two sine cos, तुम तो जानते हो मैं two sine A cos B पढ़ता हूँ ऑलवेज, तो sine of A plus B, A plus B मतलब plus alpha minus delta, plus sine of A minus B, तो A minus B you can see, आगे भी कंटिन्यू करते जाओ, टू साइन ए, अरे ओरल तो यही है कि two sine A cos B लिख के खोलते जाओ, ये हो गया ओरल सॉल्यूशन, और क्या। तो कंटिन्यू करो, sine of A plus B gamma minus alpha plus beta minus delta, sine of A minus B Now last term, two sine A cos B plus sine of A minus B. सही है। अब इसमें थोड़ा सा दिमाग लगा करके ढूंढो एंगल्स को, तो बीटा प्लस अल्फा है ना, बीटा अल्फा गामा डेल्टा, ढूंढो बीटा अल्फा। देखो ये देखो नजर आया कि अरे सर ये एंगल और ये एंगल ये तो माइनस टाइम्स लिखा हुआ है, ये थीटा है, ये माइनस थीटा है। कुछ समझ में आया? तो I think you got the point. तुमको तो फॉर्मूला पता है ना, sine of minus theta is minus sine theta, cancel. Same way beta plus delta, ये रहा, ये देखो सही है ना, beta plus delta minus gamma minus alpha and here is gamma plus alpha. तो ये फिर दिख रहा है, ये थीटा है, ये माइनस थीटा है, कैंसल्ड। कुछ लोगों को समझ में आई ये बात है ना। नाउ सेम वे, अब तो गारंटी ये भी कट रहा होगा, गामा प्लस बीटा, हाँ बिल्कुल कट रहा है। तो all terms get cancelled and answer is zero. <clears throat> सत्रह। सब एक ही जैसे क्वेश्चन, कुछ भी टेंशन नहीं कि यार वो प्रोडक्ट इनटू सम खोल दो। Two cos pi by thirteen cos nine pi by thirteen cos of A plus B ten pi by thirteen plus cos of difference eight pi by thirteen three pi by thirteen and five pi by thirteen. अब मेरे ख्याल से ट्रिग्नोमेट्री का सबसे पहला फॉर्मूला काम में आ रहा है, है ना। तो यू कैन सी कि यार ये टेन पाई बाई थर्टीन और ये थ्री पाई बाई थर्टीन, थोड़ा सा कॉमन सेंस से है ना, थोड़ा ऑब्जर्वेशन बेसिकली। तो यू कैन सी कि दिस एंगल थर्टीन माइनस थ्री पढ़ने में आ रहा होगा is nothing but pi minus three pi by thirteen.
तो इस तरह के छोटे छोटे ऑब्जर्वेशन तो लेने ही पड़ेंगे, है ना। अब जैसे तुम लोग किसी प्रॉब्लम में जब छोटी क्लासेस की प्रॉब्लम करते थे तो वहाँ पर होल स्क्वायर पहचान लिया कि सर ये तो A plus B whole square लिखा है, ये तो A minus B whole square लिखा है, ये तो A square minus B square लिखा है। तो उसी तरह की ऑब्जर्वेशन कुछ यहाँ है कि अरे ये एंगल और ये एंगल, ये तो पाई माइनस थीटा लिखा है और ये थीटा लिखा है। Now I guess you understand cos of pi minus theta is nothing but minus cos. अब तक रिडक्शन फॉर्म में सब दिमाग में बैठ चुके हैं। Same way eight pi by thirteen को यू कैन सी यार यार ये थर्टीन माइनस फाइव है, ये एट, तो अगेन मेरा observation pi minus five pi by thirteen, and again you understand कि cos of pi minus theta is minus cos theta. I guess कि ऑल टर्म गेट कैंसल्ड, तो आंसर अगेन जीरो, ठीक है ना। तो इतने छोटे छोटे ऑब्जर्वेशन तो करने ही पड़ेंगे कि अरे यार ये इतने सारे एंगल्स लिखे हैं बट वो चार एंगल नहीं, वो दो एंगल में ही कन्वर्ट हो गए। Exercise 15 done. Now I think to go for 16। बहुत कम क्वेश्चंस दिए थे मैंने 16 से, शायद तीन ही क्वेश्चन दिए थे, है ना। 5 6 एंड 7, राइट? बताओ 5 6 एंड 7। अरे दीपिका वो एक्सरसाइज को तो कम से कम देख तो लेते, वो एक्सरसाइज इस पर है ही नहीं जो अभी हमने पढ़ा है, है ना। That is the exercise of trigonometric equation which will be covered later. Seventh question, okay. जो पढ़ाऊँगा वही तो बताऊँगा, है ना। एक आइडियल स्टूडेंट बनना है ना तो डोंट क्वेश्चन योर टीचर, ठीक है ना, कि what to teach what not to teach, only answer your teacher, okay. And asking, asking should be only for problems given in homework, okay. अगर एक आइडियल स्टूडेंट बनना है तो, है ना। ओके, वैसे तो क्वेश्चन को साइन कॉस में जाके किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन अगर तुम इसको टैन में सोचो कि यार मैं इसको टैन में रह के करना चाहता हूँ, तो इस टर्म को देख करके पहचानो कि ये किस फॉर्मूले में तुमने इस टर्म को देखा है बताओ भाई। मैंने लास्ट क्लास में बहुत भारी क्वेश्चन कराया था एक, तो ये तो उसके मुकाबले इजी है। Think which formula I should refer to, कौन से फॉर्मूले में जाओ? Tan A minus B, good. Tan A minus B is tan A minus tan B upon 1 plus tan A tan B. Agree करते हो? तो I think I will make use of tan A और ए और बी एंगल तुम समझ ही रहो कि किसको ए बोलना है किसको बी बोलना है, राइट? तो हल्का सा रीअरेंजमेंट करूंगा मैं और क्या, because मेरा इंटरेस्ट तो ये टर्म है 1 प्लस टेन टेन। तो I think this quantity rearrange करो जरा। So this comes out tan A minus A by two over, है ना, रीअरेंजमेंट तो समझ ही जाओगे, is again A by two, सही? तो क्या आंसर आ गया क्या? हम्म, हाँ, अरे पहला टर्म, ये पहला टर्म माइनस वन, ये पहले टर्म को क्या मैं टेन इंटू कॉट नहीं लिख सकता कि सर टेन अपॉन टेन को you can also write tan into cot. दिमाग का इस्तेमाल करो, कर लिया दिमाग का इस्तेमाल, ठीक है। अब चलो इसी आंसर से इसका अगला पार्ट करते हैं कि sir using this obtain sec A, है ना। अब आप इसको इक्वल टू सेक ए ला के दिखाओ। हाँ देखो, जो लोग मुझे पूरी तरह से फॉलो करने लग गए वो लोग मुझे एक एक स्टेप बता रहे हैं। देखो आदित्य is saying कि now make use of tan A minus tan B is sin A minus B upon cos A cos B. Good, now I am going through this step. तो इसे फिर tan लिख करके, मतलब वापस मैं तुमको इस स्टेप में फिर जाने के लिए कह रहा हूं कि इसको अपॉन वापस tan लिखा और एलसीएम ले करके गॉट this. इसमें कोई किसी को तकलीफ तो नहीं है? मैं इस स्टेप से आपको सेक ए ला के दिखा रहा हूं। और अभी लास्ट क्लास में है ना, जिसकी मगिंग अच्छी हो चुकी है कि सर मुझे सारे फॉर्मूले याद है आपने जितने पढ़ाए थे, ठीक है। तो आई थिंक दिस इज, अब आंसर साइन कॉस में जा रहे हो ना, क्योंकि सेक ए आंसर लाना है, तो साइन कॉस में चला जाऊं। Sine of A minus B, कई लोगों को याद हो गया होगा, upon cos A cos B. Now tan A by two, I think इसे भी साइन कॉस में लिख लो, sine A by two upon cos A by two. तो इतनी मैथ्स तो स्कूल में जानते हो कि sir upon cos A by two को न्यूमरेटर, तो you can see कि सर कट तो गया सब, only cos A remains equal sec A. Easy था ना?
तो मेरे ख्याल से फॉर्मूलेज का फील बैठने लगा होगा ना कि कब किस सिचुएशन में कौन सा फॉर्मूला, और तुम लोग को लोनी की इंपॉर्टेंस समझ आ रही होगी कि सर ये लोनी ही है जिससे हमें सीखने को मिल रहा है, राइट। वरना तो इतने सारे फॉर्मूलेज में सब मैसअप हो जाता है ना कि सर सब कुछ। <laughs> सही है। आ, जो लोग मुझे यहां से सेके लिखाना चाहें, देखे भाई कौन मुझे इस रिजल्ट से मुझे सेके ला के दिखाएगा कि सर इसे सेके लाना है, मुझे इसे सेके लाना है, तो कौन मुझे best to the point thought कौन बताएगा? वेट कर रहा हूं। अरे अभी है, तुम बस, मैंने कहा ना अभी अभी बताया मैंने चैट का क्या कि क्वेश्चन सिर्फ डिस्कशन के समय जब सवाल मैं पूछूं कि वन टू फाइव, उस समय तुम क्वेश्चन करोगे और अदरवाइज पूरे टाइम तुम सिर्फ आंसर करोगे बस। क्योंकि देखो इधर उधर की बातें तो दुनिया भर में हो रही हैं कि सर जहां ऑनलाइन जो वो लोग पढ़ रहे हैं दुनिया भर में इधर उधर की बातें ही कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर हम लोग कुछ नया करके देखें कि चलो let's try something different, right. हाँ, अरे ये क्या लिख दिया, convert to sine cos, okay. After that sine cos में लिखने के बाद क्या नजर आया? अरे इजी बताओ ना यार, मेरे ख्याल से नहीं, कमेंट सबके दिख रहे हैं मुझे। Cos of A plus B, Samarth, good. Kshitish, hmm, I think मैंने नाम गलत तो नहीं ले लिया था, cos of A plus B किसने लिखा था? मुझे अब डाउट हो गया पहला नाम, आनंद गलत बोल रहे हो। I think if I change this to sine cos and take LCM, तो you will understand cos A cos A by two. इतनी मैथ्स तो स्ट्रांग होती है ना कि सर कैलकुलेशन ही तो है जो हमारी अच्छी है। Sine sine upon cos cos, मैंने एलसीएम ले लिया and after taking LCM you will visualise कि अरे यार ये तो कंपाउंड एंगल का सबसे पहला फॉर्मूला आ गया, है ना, cos of A minus B, cos A cos B plus sin A sin B is cos A minus B. So this get A minus A by 2, and now you understand कि प्रॉब्लम खत्म हो गया। Got it? तो एक से ज्यादा तरीके से ट्राई करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ पृथ्वी ठीक है, चलो भाई, तो जिन लोगों ने सभी क्वेश्चन प्रॉपरली अटेम्प्ट कर लिए, they are doing good. Okay, discussion over. तो अब तक के, है ना, कंपाउंड एंगल के फॉर्मूले एक बार रिविजिट करते हैं, है ना। चलो एकदम ऑर्डर में चलते हैं कि सर स्टार्टिंग फ्रॉम, हमको तो ऑर्डर तक याद है कि आपने क्या-क्या ऑर्डर में फॉर्मूले लिखवाए थे। तो I think first was A plus B, A minus B फॉर्मूले फॉर साइन फॉर कॉस, है ना। तो एक बार ओरली फटाफट बोलते हैं, sine of A plus B, sine A cos B plus sine B cos A, fine. Sine of A minus B, sine A cos B minus sine B cos A, cos of A plus B, cos A cos B minus sine A sine B, right. And cos of A minus B is cos A cos B plus sine A sine B. अब यूँ ही कैटेगरी जस्ट, फिर मानते हो नेक्स्ट सेट ऑफ फॉर्मूला जो मैंने बताया था that was A plus B और ए माइनस बी का product, sine A plus B sine A minus B cos A plus B cos A minus B, है ना। Let's not go into that, हम लोग सिर्फ बस फॉर्मूले कौन कौन से सीखे वो बोल रहा हूँ। फिर तुमने और कौन से फॉर्मूले सीखे, product into sum and sum into product, है ना, two sine A cos B, और फिर sum into product sine C plus sine D, है ना। तो ये सारे फॉर्मूले दिमाग में बैठ गए। Then you also have learned tan of A plus B, tan of A minus B, cot of A plus B, cot of A minus B, और एक सबसे आउट ऑफ ट्रैक फॉर्मूला है ना कि सर सबसे एक अलग, that was tan A plus B minus tan A minus tan B is equals to, is equals to tan A plus B into tan A into tan B, right. तो मेरे ख्याल से जितने फॉर्मूले थे सब तुमको आते हैं, राइट।
है ना। तो अब लिस्ट और इम्प्रूव की जाए, है ना, कि let us extend the list, तो और बढ़ाते हैं। हाँ बिल्कुल सही है ना। तो अब तक के फॉर्मूले मैं एज्यूम करूँगा कि तुम लोग फ्लुएंट हो, है ना, इन फॉर्मूलेज में अब तुम फ्लुएंट हो because you have done enough practice over them, right. Uh, let's go to multiple of angle formula. Multiple से समझते हो, ए का मल्टीपल टू ए, थ्री ए, तो चिंता मत करो, मैं तुमको बहुत सारे फॉर्मूले नहीं सिखाऊँगा कि ए का फॉर्म, टू ए का फॉर्मूला, थ्री ए का फॉर्मूला, फोर ए का फॉर्मूला, नहीं, केवल दो ही फॉर्मूले सीखने वाले हैं हम लोग। अच्छा, एक वो अमन कह रहा है कि सर एक फॉर्मूला आपने एकदम जब टेंथ क्लास के क्वेश्चन करवाए थे तो वहाँ एक फॉर्मूला करवाया था, आ, क्या tan square A into sine square A is tan square A minus sine square A, ये कह रहे हो क्या अमन, है ना, ये यही कहना चाहते हो क्या? नहीं, tan A into sine A ऐसा कोई फॉर्मूला तो नहीं कराया था मैंने। हाँ कु-, कुछ गलत बोल रहे हो यार। ठीक, दो लिखवाए थे, एक कॉट स्क्वायर इंटू कॉस, मैं खुद ही भूल रहा हूँ, cos square, cot square into cos square. अरे अभी प्रूव कर लेंगे यार, जहाँ कंफ्यूजन आएगा सर तुरंत प्रूव कर लेंगे, ठीक है। Is cot square minus cos square. जरूर जरा सा भी डाउट है ना तुरंत उस चीज को क्लियर करो कि यार ये कॉस स्क्वायर को लिख दो वन माइनस साइन स्क्वायर और ब्रैकेट खोल दो। हाँ तो मुझे गलत फॉर्मूला सही याद था भाई, है ना, cot square minus cos square ही आ रहा है and tan square sine square, बिल्कुल ठीक करो दीपिका, ऋषभ, है ना, Neelabh. And one more formula was tan square into sine square. बिल्कुल, वो एक बच्चा मुझे बार बार याद दिला रहा था कि सर आप ये फॉर्मूला आप भूल रहे हो। एक्चुअली तुमने, अ, मेरा स्टेटमेंट ध्यान से नहीं सुना था। मैंने कहा था जब कंपाउंड एंगल्स के आगे के फॉर्मूले मैंने बोले थे, एक्चुअली ये formula before starting compound angles लिखवाया था, सही है ना। तो मैंने जब से कंपाउंड एंगल बताया है मैंने उसके आगे के फॉर्मूले तुमसे पूछे थे।
सही? तुम अपनी कॉपी में खुद से फॉर्मूले हाईलाइट करते जाना, ठीक है? वो तुम क्या तरीका बना रहे हो वो तुम्हारे ऊपर है, लेकिन तुम्हारी कॉपी में एकदम क्लियर ऐसे दिखना चाहिए कि कौन से फॉर्मूले मुझे याद होने चाहिए, ठीक है? क्योंकि अपने नोट्स से ही हम लोग सीखते हैं फ्रैंकली स्पीकिंग, ठीक है? किसी और के नोट्स से हम लोग उतना अच्छा नहीं समझ पाते हैं जितना हम खुद का किया हुआ समझते हैं, ठीक? तो अब थोड़ा नए फॉर्मूले ले लें भाई कि अब तक की ट्रिग्नोमेट्री परफेक्ट हो गई है ना। Let us talk about 2a formula. Sine of 2a. I want to make formula for this. हम्म, नहीं है, चिंता मत करो यार दीपिका, वो सब करते करते सब याद हो जाएँगे, इतना टेंशन की बात नहीं है। अभी स्टार्टिंग में तुमको थोड़ा लग रहा है, हार्डली, आ, थ्री फोर डेज के बाद तुम देखना नेक्स्ट वीक से तुमको ये फॉर्मूले एकदम टंग पर होंगे, ठीक है ना। इतना ज्यादा एप्लीकेशन होता है कि हम लोग कभी भूलते नहीं है ये फॉर्मूले। तो what I am doing is, मैंने टू ए को लिख लिया ए प्लस ए, सही है, कर सकता हूं। Now read this A plus B, है ना। तो sine of A plus B sine A cos B plus sine B cos A, समझ रहे हो। So now it comes out two sine A cos A, ठीक। इसके और भी थोड़े फॉर्मेट बताता हूं। सेम आंसर को मैं एक और तरीके से लिख रहा हूं। मानते हो ये टू डिग्री है, अगर मैं साइन और कॉस में इस टर्म को देखूं कि सर साइन की पावर कॉस की पावर कंबाइंड पावर की बात करो, तो तुमको लग रहा है कि सर इसकी कंबाइंड पावर टू है साइन और कॉस की, है ना। तो मैंने जस्ट क्या किया, मैं इसको टेन में कन्वर्ट करने का बात कर रहा हूं कि यार इसको टेन में कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए तुम्हारे पास दो आइडिया है। एक कि सर इसको मैं डिवाइड बाई वन पढ़ रहा हूं, अपॉन वन, और जो वन है ना, वन को you can always write sine square plus cos square. देखना इस स्टेप में किसी को कोई तकलीफ है? अगर मैं ये कहता हूं कि इस क्वांटिटी को मैंने ऐसे लिख दिया, सही है।
अब नोटिस कर रहे हो कि combined power here is two, यहाँ भी हर टर्म में कंबाइंड पावर टू आ रही है कि देखो टू टू। ऐसे एक्सप्रेशन को होमोजीनियस कहते हैं। होमोजीनियस एक जनरल आइडिया बता रहा हूं तुमको मैं कि कभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन या कहीं और तुमको कभी ऐसा सिचुएशन मिले कि यार ए स्क्वायर ए बी है ना, कुछ alpha a square plus beta a b plus gamma b square is zero, तो क्या इसको मैं होमोजीनियस इक्वेशन बोलूं कि सर ए और बी में अगर आप देखोगे ए और बी, अरे ये कांस्टेंट्स थे एक्चुअली, ये अल्फा बीटा गामा ये कांस्टेंट्स थे, ठीक है। तो बातों को मेरे ध्यान से सुना करो वरना क्या है आगे फंसना बहुत जल्दी शुरू हो जाओगे, ठीक है। तो थोड़ा लाइन ऑफ थिंकिंग देखते जाओ कि ये alpha beta gamma they are some given constants. अरे कुछ भी वैल्यू डाल दो यार, two five minus seven like that, सही है। वैल्यू दे दो अगर तुमको कंफ्यूजन है कि सर ये अल्फा बीटा नहीं समझ आ रहा है, तो वैल्यू दे देते हैं इसको। चलो प्लस बी स्क्वायर, सही है। तो यहाँ अगर मैं हर एक टर्म को देखूं, this term this term this term, तो मानते हो इसमें हर टर्म में ए बी की कंबाइंड पावर सेम है टू। तो इस इक्वेशन को मैं एक सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट कर सकता हूं। कैसे? अभी तो तुमको दो दो वेरिएबल दिख रहे हैं ना कि sir a is there b is there, तो मैं इसको सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करने की बात कर रहा हूं। तो एक काम करो, you either divide by b square और ए स्क्वायर। तो मैंने इसको बी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, तो देखो क्या हो रहा है, थ्री, सही है। अब जिसको अकल है वो क्या करेगा, वो कहेगा कि सर ए बाई बी को टी लिख दो। तो if I put a by b to be some t, तो देखो इस सिंगल वेरिएबल में इक्वेशन नजर आई कि नहीं। तो जस्ट मैं तुमको एक, एक लाइन ऑफ थिंकिंग सिखा रहा हूं, ठीक है, विच इज एप्लीकेबल एनीवेयर, कि ये मेरी थॉट प्रोसेस है कि इफ आई फाइंड, ठीक है। अरे यार यश तुम तो बहुत डिस्टर्बिंग हो यार, हाँ कुछ, कुछ ज्यादा डिस्टर्बिंग नहीं हो तुम, मुझे लगता है कि you don't deserve to be here, है ना। बात समझ में आ रही है, राइट?
तो I think got the point, ठीक। तो इसी लाइन ऑफ थिंकिंग से अब तुम सोच सकते हो कि सर ये जो एक्सप्रेशन है यहाँ भी ये होमोजीनियस था, I can change into a single. तो मैंने इसको कॉस स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, डिवाइडेड बाय कॉस स्क्वायर। तो देखो अभी साइन एंड कॉस नजर आ रहा था और अभी देखो क्या नजर आ रहा है। अब देख लो मैनिपुलेशन देख लो। तो this comes out sine by cos that is tan. ये टर्म को देख पा रहे हो, cos square upon cos square is one, sine square upon cos square is tan square. अभी मैं फॉर्मूले कलेक्ट कर दूँगा एक साथ, लेकिन पहले एक बार तुम देख लो, प्रूफ को देख लो, ठीक है। राइट, क्विकली। तो फॉर्मूला चलो मैं साइड में लिख देता हूँ, to remember we will also remember like this. Quickly. तो this is expected from you, है ना, ये आगे तुमसे मैं एक्सपेक्ट करूँगा डायरेक्ट। अब रटते जाओ क्विकली। हाँ, सेक स्क्वायर से भी हो जाएगा, है ना। सेम प्रूफ को तुम यहाँ से ऑल्टरनेटली भी कर सकते हो कि सर ये रिजल्ट है ना, इसको आप टेन ए बनाइए। कैसे? इजी है, आपको टेन ए बनाना है, आप कॉस स्क्वायर से डिवाइड कर दीजिए, और क्योंकि कॉस स्क्वायर से डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा।
ठीक है, मानते हो ये टू टेन ए बन गया, two tan A into cos square, into cos square को क्या मैं डिवाइड बाई सेक स्क्वायर लिख सकता हूं? और अब तुम समझदार हो कि sir sec square is one plus tan square. ठीक है, तो वेरियस तरीके हैं टू ऑब्टेन रिजल्ट, बहुत तरीके हैं, सही है, ठीक है ना। तो मैं आगे तुमसे एक्सपेक्ट करूंगा कि मुझे आगे कभी अगर होमोजीनियस टाइप का एक्सप्रेशन मिला तो मुझे ये बात दिमाग में आ सकती है कि यार इनको सिंगल में कन्वर्ट किया जा सकता है, है ना। वहां पर ए बी दो थे, देखो सिंगल में कन्वर्ट हो गया। इसी तरह से यहां देखो साइन और कॉस सिंगल में कन्वर्ट हो गया। तो अभी तो अपन इसको रटे, धीरे धीरे प्रैक्टिस के थ्रू सब दिमाग में बैठता चला जाएगा, है ना। Copied cos 2a, I want the formula for cos 2a also. तो तुम समझ ही रहो, a plus a, तो इसे फिर से पढ़ूं, cos of a plus b, सही। तो cos a cos b minus sin a sin b, तो formula is cos square a minus sin square a। ठीक है, तुम लोग नोटिस करोगे आगे जाकर के कि सबसे ज्यादा अगर ट्रिग्नोमेट्री में कोई फॉर्मूला काम आता है तो वो यही फॉर्मूला है, है ना। ये आगे जाकर के तुम लोगों को पता पड़ जाएगा कि हम इलेवेंथ में, फिर हम ट्वेल्थ में गए तो ट्वेल्थ में जाकर के पता पड़ेगा कि अरे यार ये तो जब भी ट्रिग्नोमेट्री आती है तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स यही मदद करने आता है। ठीक है, तो इस फॉर्मूले को मैं तुमको बहुत कई फॉर्मेट में लिख के दिखा रहा हूं, है ना, इंटरेस्टिंग है। इसको मैंने वन माइनस साइन स्क्वायर लिख दिया, one minus two sine square, सही है, एक रिजल्ट। मैंने इसे कॉस स्क्वायर लिख दिया, अरे वन माइनस कॉस स्क्वायर लिखो यार इसे, समझो। If I write it 1 minus cos square, then what will I get? 2 cos square minus 1, सही।
और एक तरीका और मैं सेम कॉस टू ए को एक और तरीके से लिखना जानता हूँ। तुम लोग सभी लोग समझ रहे हो कि सर वो एक तरीका और कौन सा है। आपने ये रिजल्ट कहा, आपने ये रिजल्ट कहा, आपने ये रिजल्ट कहा, एक एक रिजल्ट और चाहिए मुझे, किसके टर्म्स में लाऊँगा बताओ, सोचो। तो कुछ लोगों को क्लिक कर जाएगा, अरे सर ये होमोजीनियस है, होमोजीनियस देखो टू पावर टू पावर, तो होमोजीनियस को तो हम लोग एक सिंगल में कन्वर्ट कर सकते हैं, सिंगल सिंगल समझ रहा हूँ। तो वही थॉट कि या तो कॉस स्क्वायर को बाहर निकाल दो, और या एक और तरीका कि सर इसको ऊपर नीचे cos square plus sine square लिख दो, है ना। तो अलग-अलग वेज में तुम अप्रोच कर सकते हो कि मैंने इस क्वांटिटी को ऐसे पढ़ लिया, cos square plus sine square, सही बात है ना। And now I will divide by cos square. So if I divide by cos square, तो यू कैन नाउ सी कि क्या कन्वर्ट हो रहा है, one minus tan square upon one plus tan square. बाकी तुम लोग समझदार हो, है ना, जो भी तरीका तुमको लगे उससे करो कि सर मैंने तो कॉस स्क्वायर को बाहर निकाला था, तो if I take cos square out, here I get one minus, तो upon sine square upon cos square लिख दूँ यहीं इसी स्टेप में, या चलो कोई बात नहीं मैं साइन बाई कॉस ही लिख देता हूँ अगर कुछ परेशानी हो रही है तो, है ना, sine square upon cos square. कोई दोबारा मुझसे पूछे उसके पहले मैंने ही अपनी तरफ से, है ना, सेफ्टी मेजर ले लिया कि सर वो स्टेप कैसे आया, नहीं ब्रैकेट खोल के दिख रहा है ना। अब मुझे लगता है कि यार अब इतनी समझदारी तो होनी चाहिए कि one minus tan square, this cos square को I take to denominator sec square and this become one plus tan square. Fine. तो सेट ऑफ फॉर्मूले जो मुझे याद करने हैं, ये सारे रिजल्ट, ये मुझे सारे फॉर्मूले चाहिए, सारे, ठीक। और तुम समझ ही रहो कि अभी प्रैक्टिस के थ्रू सब क्लियर हो जाएगा, सब याद हो जाएगा। इसे हाईलाइट करो, है ना। तो अब जो है ना फॉर्मूला शीट तुम लोग खुद बना रहे हो, अब की बार मैं फॉर्मूला शीट नहीं देने वाला, चलो ठीक है, क्योंकि अब की बार मैं तुम्हारे कॉपी में तुमसे ही फॉर्मूला शीट बनवा रहा हूं कि this is one set of result to remember, right. तो साइन टू ए का फॉर्मूला रट लिया, कॉस टू ए का भी फॉर्मूला रट लिया, ठीक है। ये सारे वेरिएशन मुझे चाहिए, one minus two sine square, two cos square minus one, one minus tan square upon one plus tan square, all variations required. Quickly done. Hmm, अब तुम लोग को लग रहा होगा कि सर साइन टू ए का रट लिया, कॉस टू ए का रट लिया, टेन टू ए क्यों नहीं आया, है ना। तो ऑब्वियसली टेन टू ए भी रटेंगे। एक काम करते हैं, sine two A upon cos two A, ठीक है, करने के बजाय तुमको टेन में ही फॉर्मूला प्रेफर्ड है, है ना, इसका फॉर्मूला टेन में ही हम लोग याद रखना प्रेफर करते हैं, तो इसको टेन ए प्लस बी से तुमको दे दूं रिजल्ट, और क्या कि सर बेस्ट मेथड से कर दो ना इसको, tan of A plus tan of B over one minus tan A into tan B. तो simply remember two tan A over one minus tan square. इसका सिर्फ एक ही वर्जन याद रखने के लिए बताया मैंने, है ना, बस इसके लिए तुमको सिर्फ यही फॉर्मूला रटना है और कोई नहीं। फाइन, क्विकली, तो sine two A, cos two A, tan two A, ठीक है।
अब तुमको साइन टू ए और कॉस टू ए के फॉर्मूले की और थोड़ी सी इंपॉर्टेंस दिखाता हूं, ठीक है ना, और, और भी इंपॉर्टेंस बताता हूं कि ये जो तुमने सेट ऑफ रिजल्ट्स लिख रखे हैं ना, अभी इसको और भी डिफरेंट फॉर्मेट में तुमको याद करने के लिए सजेस्ट करता हूं। ये तो हो चुका है ना कॉपी, टेन सेकेंड्स क्विकली। सेक तो रेसिप्रोकल होता है यार, ठीक है ना। If I know cos then I know sec, इतना तो तुम अब तक ऑब्जर्व कर ही, करते ही आ रहे होगे, ठीक। वैसे तो कॉट टू ए को भी हम लोग बना सकते हैं इन टर्म्स ऑफ कॉट, लेकिन मैं बस टेन टू ए की मदद से ही कॉट के क्वेश्चंस कर लिया करता हूं, है ना। बस मैंने कॉट में एक ही फॉर्मूले को इंपॉर्टेंस दी है, वो है cot A plus B cot A minus B, बस। तो कॉट टू ए को मैं इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा, जितने मैं बता रहा हूं उतने सफिशिएंट है, ठीक है। नहीं नहीं टफ नहीं लगेगा, चिंता मत करो निश्चित, ठीक। अभी कहा ना मैंने प्रॉब्लम्स के थ्रू सब क्लियर हो जाएगा। चलो छोटा सा मेरे को एप्लीकेशन बताओ, फिर मैं तुमको और वेरिएशंस बताता हूं, है ना। Don't you think sine of hundred degree को मैं फिफ्टी डिग्री में कन्वर्ट कर सकता हूं, सोचो, है ना। कोई बात नहीं, हंड्रेड डिग्री को अगर फिफ्टी डिग्री में लिखना है तो तुम समझ रहे हो ना कि sir you can always write it sine fifty cos fifty, समझो, एग्री। किसी भी एंगल को उसके हाफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, नहीं कोई भी एंगल दे दो कि यार sine of one by two degrees को वन बाई फोर में लिखा जा सकता है, two sine one by four degree cos one by four degree. सोचो, जस्ट फॉर्मूले का एप्लीकेशन देख रहे हैं हम तो, सिंपल, ठीक। कुछ भी, कोई भी एग्जाम्पल उठा लो, कॉस ऑफ ट्वेंटी डिग्री को टेन डिग्री में लिखा जा सकता है। जो फॉर्मूले लिखे ना अर्शिल, वो फॉर्मूले मदद में ले रहा हूं। साइन टू ए, अरे इसको टू ए पढ़ो अर्शिल, तो अगर ये टू ए है तो what is A, A one by four हुआ, तो साइन टू ए बराबर two sine A cos A. अब भी अभी तो फॉर्मूला सिखाया है, ज्यादा देर थोड़ी हुई है।
ओके, इसे 10 डिग्री, तो किसी भी एक का मैं रिजल्ट लिख रहा हूं, है ना, कोई भी एक रिजल्ट, सारे नहीं। I can write it cos square 10 minus sine square 10 degree. Fine. तो always I can change angle to its half angle using 2 theta formula. ठीक है ना, ये cos 2 theta पढ़ लिया, 2 इंटू 10 डिग्री, तो cos 2 theta, अरे वो cos 2a यार, थीटा बोल दिया मैंने, गलत तो नहीं बोल दिया कि सर वो तो आपने 2a लिखवाया था, ये अब कब से थीटा कब से होने लग गया। तो cos 2a, a is 10 degree, cos square a minus sine square a। बात समझ में आई? ठीक है देव, ये साइन 60 क्या लिख करके बैठे हो? फाइन। तो I think you are now comfort, comfortable with 2a formula, है ना, और अभी सवाल करोगे तो और हो जाओगे। हाँ, तो मैं क्या बात कर रहा था, मैं कह रहा था कि मुझे और वेरिएशंस चाहिए ऑफ these फॉर्मूले, इन्हीं फॉर्मूले की मुझे और वेरिएशन चाहिए। ठीक है, तो तुमने अभी cos 2a का फॉर्मूला देखा है ना, उस फॉर्मूले को जरा रीअरेंज करो यार। वो cos 2a के मैं सारे फॉर्मूले एक साथ एक बार और लिख देता हूं, जिससे मुझे ये रिजल्ट्स में एकदम तकलीफ नहीं आएगी। Cos square A minus sine square A, 1 minus 2 sine square A, 2 cos square A minus 1। इस रिजल्ट का मैं अभी इस्तेमाल नहीं करूंगा। 1 minus tan square, 1 plus tan square. मेरे ख्याल से यही तो सेट ऑफ रिजल्ट्स थे ना ऑफ cos 2a। अरे 0 डिग्री का हाफ भी 0 डिग्री ही होता है। 2 sine, sine of 0 degree is equals to 2 sine of 0 degree cos of 0 degree, दोनों बराबर ही हैं। L H is 0, R H also 0। तो देखो इस फॉर्मूले से मेरे ख्याल से ये रिजल्ट आ गया। जरा इस 1 को लेफ्ट में लेके आओ, 1 plus cos 2a। Similarly you can observe 1 minus cos 2a, इस फॉर्मूले की मदद लो, 2 sine square तो this also is important, ठीक है। इनफैक्ट जो मैंने कहा था ना कि कॉस टू ए के फॉर्मूले का सबसे ज्यादा यूज होता है, वो एक्चुअली कॉस टू ए के फॉर्मूले का सबसे ज्यादा यूज इस तरह से होता है। तो ये जो है ना, ये मेरी बहुत लाइकिंग है, वन एंड कॉस। मुझे जब भी वन एंड कॉस दिखता है ना, मैं तुरंत इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करता हूं और मोस्ट ऑफ द टाइम ये मेरे काम आता है, ठीक है। तो इसको रटो, one plus cos two A is two cos square A, one minus cos two A is two sine square A. मेरे ख्याल से तुम समझ पा रहे हो ये कहां से आ रहा है, ठीक है ना रचित? समझ में आ गई बात रचित को, देव को, है ना, मृण्मय को भी समझ आ गई बात, है ना। <clears throat> देखो ज्यादा बोलने वालों के लिए तो सारी चीजें विलेन है, है ना, क्योंकि एक ही काम हो सकता है, या तो बोल लो और या फिर काम कर लो, है ना। Is it clear? तो I want you to remember this. तो बेसिकली मैंने क्या कहा, वन एंड कॉस की मेरी बहुत लाइकिंग है, तो if I find one plus cos, if I find one minus cos, तो तुरंत क्लिक करना चाहिए कि अरे one plus cos, two cos square, half of this angle, अरे ये जितना एंगल है उसका आधा एंगल, ठीक है। इसी तरह से one minus cos, two sine square, half of this angle, है ना, ऐसे रट लोगे। अब चलो तुमको मैं साइन टू ए की भी वन के साथ की लाइकिंग दिखाता हूं, ये भी इंटरेस्टिंग है। लेट्स सी कि सर आपने वन और कॉस टू ए को फेवरेबल बोला है ना, मुझे पता है मुझे one and sine two A भी फेवरेबल है, ये भी, इसको भी मैं बहुत लाइक करता हूं। देखिए कौन इसका सिंप्लीफिकेशन मैं देखना चाहूंगा कि कौन मदद करेगा। चलो तुम खुद से क्रिएट करो, मैं देखना चाहता हूं कि तुम क्या लिखोगे। वेट कर रहा हूं मैं तुम्हारा, देखें किसका दिमाग चलता है। लेट मी चेक, लिख के दिखाओ इसे इन सम डिफरेंट वे। सही है समर्थ, वंश, क्या बात है, इतने सारे लोग सही बन-, बोल रहे हैं यार। सौम्या, अनिक, तुमने शायद बाद वाले का लिखा है ना। हम्म, मृण्मय, हम्म, करेक्ट, वेरी नाइस। अरे बीच में लास्ट में वो जी से नाम क्या था, गुर, पढ़ नहीं पाया मैं।
शिवम, उज्जवल, तुम टेन में आंसर कौन लिख रहा है यार? टेन के बजाय तुम, है ना, तो इसमें फील आई, फील, फील क्या थी कि सर मुझे होमोजीनियस की फीलिंग आई है, है ना? तनिष, तनिष या Tanisha, Tanisha, two sine A cos A, तो मैं देख पा रहा हूं कि बच्चे यहां पढ़ने वाले हैं, है ना? तो चलो भाई, जैसा सिंसियर बच्चे हैं भाई यहाँ पर, ठीक। तो मेरे ख्याल से टू डिग्री होमोजीनियस, तो कई लोगों ने पकड़ लिया कि सर ये जो वन है ना, इसको भी टू डिग्री होमोजीनियस मेंटेन कीजिए, तो why not write one like this, है ना? तो बहुत सारे लोगों के राइट आंसर हैं, बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है राहुल, गुड, ओके। तो आई थिंक दिखाई दिया कि सर ये तो परफेक्ट स्क्वायर हो गया, फाइन। तो इसको एज ए फॉर्मूला लिखें, क्योंकि इन फ्यूचर कि सर बार बार डिराइव नहीं करेंगे, या तुम लोग को कारण बताऊंगा कि डिराइव में क्या समस्या है, बताऊंगा मैं, ठीक है। इसको मैं अभी एक रिजल्ट बना रहा हूं। एक्चुअली क्या है ना, ये जो फॉर्मूलेज होते हैं ना, ये तुमको एक्चुअली लाइन ऑफ थिंकिंग देते हैं। सवाल का एक्सप्रेशन एक लिखा है बड़ा सा कि इसको रिड्यूस करो, तो अगर तुमको ये फॉर्मूले नहीं आते होंगे, तुम सोचोगे कि मैं इसको डिराइव करके इस्तेमाल करूंगा, तो क्या होगा कि तुम कभी सिंप्लीफाई कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि तुमको वो एक बड़ा एक्सप्रेशन में यही नहीं क्लिक करेगा कि अरे यार इस बड़े एक्सप्रेशन में मुझे वन दिख रहा है, मुझे कॉस दिख रहा है, चलो इन दो को क्लब कर लेते हैं, है ना। ये, ये कौन करेगा ऐसा? ये वो करेगा जिसको फॉर्मूले का ज्ञान होगा कि यार वन एंड कॉस की तो मेरी लाइकिंग हुआ करती है, if it is one plus cos, if it is one minus cos, समझ रहे हो? तो ये फॉर्मूले हम लोग ना किसी पर्पस से याद करते हैं, ठीक है। ये हमको मैनिपुलेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। नाउ सेम वे अगले को भी सबने पकड़ लिया कि why not write one to be this, तो जिससे मेरा वो होमोजीनियस एक्सप्रेशन मेंटेन है ना, कि और फिर सबने देख लिया कि अरे यार ये तो परफेक्ट स्क्वायर लिखा हुआ है, सही है। बस मैं इसी फॉर्मेट में लिखना प्रेफर कर रहा हूं और किसी फॉर्म में नहीं। कुछ लोग टेन कन्वर्ट कर रहे थे, नहीं मैं टेन में कन्वर्ट नहीं कर रहा हूं, ठीक है।
One minus sine two A. Now I want you to remember this also, है ना। मैं सबसे कम फॉर्मूले याद करने को रिकमेंड करता हूं, ठीक है, लेकिन इन ट्रिग्नोमेट्री मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं ज्यादा फॉर्मूले रिकमेंड कर देता हूं, ठीक है ना। रिमेंबर दिस ऑल्सो। तो वन के साथ कॉस, वन के साथ साइन, दोनों मैं लाइक करता हूं, बोथ। साक्षी बस यही रहने दो, ये, ये, यही फॉर्मूला बस बेटर है, है ना, ये गुड लुकिंग है, ठीक है ना, गुड लुकिंग फॉर्मूला। उसको अननेसेसरी टैन में कन्वर्ट करेंगे तो वो लुक्स बिगड़ जाएंगे, ठीक है, तो इसको ऐसा ही रहने देते हैं। हम्म, कॉपीड। एक सेट ऑफ फॉर्मूला और बना ले छोटा सा, है ना, that is one sided formula, don't worry. I think we have seen the formula for two A, है ना। Let's now see the formula for three A. अब थ्री ए और सीख लेते हैं बस, इसके बाद फिर थोड़ा प्रॉब्लम्स देखेंगे, है ना। Let's see the formula for three A. <laughs> अरे टेंशन मत लो यार अर्पण, ये, ये आगे जाकर के तुम कहोगे सर ट्रिग्नोमेट्री बच्चों वाला काम था, ठीक है ना, कोई प्रेशर पे मत आओ, अभी बिगिनिंग है, घबराओ मत। Let's obtain the formula for three A. तो तुम तो समझदार हो कि सर इसको मैंने ए प्लस बी लिख लिया, sine A cos B plus cos A sine B, सही। नाउ साइन टू ए को फर्दर मैं two sine A cos A लिख सकता हूं, into cos A plus cos two A. मैं इस आंसर को पूरा साइन में लाने में इंटरेस्टेड हूं, ठीक है, साइन में। तो कोई बताएगा कि साइन ए इंटू, जैसा मैंने कहा कि मैं इस रिजल्ट को साइन में लेके आऊंगा, साइन ए में, तुमको लगता नहीं कि सर ये तो साइन में कन्वर्ट खट से हो जाएगा, cos square using identity one minus sine square. कोई बताएगा इस कॉस टू ए को क्या करूं?
कॉस टू ए, तो एज I said, हाँ one minus two sine square है, गुड, मतलब फॉर्मूले याद होने शुरू हो चुके हैं। तो cos two A in terms of sine A है ना, कॉस टू ए के वो डिफरेंट डिफरेंट वर्जन थे ना, कॉस टू ए को कॉस ए साइन ए में भी लिखना आता है, ओनली साइन ए में भी लिखना आता है, ओनली कॉस ए में भी लिखना आता है और टेन ए में भी लिखना आता है। इतने सारी बातें आती है। तो let's write one minus two sine square. समझ में बात आ रही है? बस अब आराम से मैनिपुलेट करते हैं। Two sine A cos square, तो कॉस स्क्वायर को I write one minus sine square, सही। बस अब तो ब्रैकेट खोलो, तुम्हारा answer in terms of sine A only. तो you can see now two sine A plus sine A is three sine A minus two sine cube minus two sine cube become four sine cube. तो नाउ चलो कॉस थ्री ए भी डिराइव कर लेते हैं, फिर दोनों फॉर्मूले एक ही प्लेस पर इकट्ठे कलेक्ट कर देंगे। अब चलो थोड़ा सा आलस करते हैं कि सर कॉस टू ए के लिए फिर से ए प्लस टू ए, फिर से मैनिपुलेशन। मत डाउट करो सिद्धार्थ, है ना, अपने डाउट को अंदर रख लो, ठीक है। <laughs> Okay, sine three A is equals to this, अभी अभी डिराइव किया तुमने, तुम समझते हो this formula is valid for every A, है ना, तो मैं कुछ भी कर सकता हूं। तो तुम तो जानते हो identity, I can put anything, right, कुछ भी पुट कर सकता हूं। तो क्यों ना इस आइडेंटिटी में जा करके, है ना, I am going to make use of, uh, reduction, right. तो if I put a, a plus pi by two, अगर मैं ऐसा कर दूं इस फॉर्मूले में, तो देखो क्या हो रहा है, sine of three A plus three pi by two is, तुम समझदार हो, तुम समझ रहे हो मैं क्या कर रहा हूं, है ना, pi by two plus A लिख लो कि सर हम pi by two plus A लिखने से ज्यादा कंफर्टेबल है, माइनस सही। जब तुम सिद्धार्थ शीट करने लायक बन जाओगे ना, तब शीट तुमको मिलेगी। अभी तो शीट चल तो रही है, देखो ना, ये शीट ही तो है, है ना, कि सर ये कर तो रहे हैं। ओके, तो तुमको तो रिडक्शन फॉर्मूला आता है ना, sine three pi by two plus theta, सोचो तो मेरे ख्याल से साइन कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, थीटा को फर्स्ट क्वाड्रेंट मान के three pi by two plus theta fourth quadrant, fourth quadrant में साइन होता नेगेटिव, तो तुमको रिडक्शन आता है। You will say कि सर ये माइनस कॉस थ्री ए बन गया, जा रहा होगा ना दिमाग में। And sine pi by two plus A तो कॉस ए होता है। I, I think you know reduction. Minus four again sine pi by two plus A is cos A, cos cube A. So what I get the formula for cos three A, तो I think cos three A is coming to be four cos cube minus three cos A. सही है, मुझे लगता है आज के लिए इतने फॉर्मूले बहुत हैं, है ना। अब थोड़ा सा एप्लीकेशन सीखते हैं, नहीं तो एक बार कॉपी कर लो, तो मैं नेक्स्ट स्लाइड में फॉर्मूला लिख देता हूं। टेन सेकेंड्स क्विकली। नैना भाई, आप लोगों को अपने स्कूल में या तो कॉपी में लेके जाओ, बैग में लेके जाओ, और क्या, वहां पर समय निकाल के करो। क्या आज फिर किसी का बर्थडे है? कनिष्क, हैप्पी बर्थडे, राइट। और जैसा मैं कहता हूं हमेशा, ठीक है, कि बस तुमको इलेवेंथ में हो तुम, तो तुमको ठीक ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ के बाद का वेट नहीं होना चाहिए कि सर ट्वेल्थ के बाद ड्रॉप, उसकी ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। तो बस ठीक दो साल बाद तुमको एक बहुत अच्छी रैंक लेकर के आना है, राइट। कॉपीड, ओके। तो now remember sine three A, Three sine A minus four sine cube cos three A minus three cos A. बस ये दो फॉर्मूले इसी फॉर्मेट में याद करने हैं, इसके मैं और कोई वेरिएशंस नहीं बताऊँगा। देखो जेन्युइन हो तभी लिखना है यार अर्शल, है ना, फिर ऐसा नहीं हो कि सबके बर्थडे हो आज ही मनने लग जाए, राइट। I hope कि अपने टीचर से कभी कोई झूठ तो नहीं बोलेगा, नहीं टीचर से झूठ बोलना मतलब एक बहुत बड़ी जिसे है ना, तो I am assuming कि you are correct, right. So happy birthday to Arshal also, right. जो भी तुम्हारा टेस्ट होगा उस, उसमें नंबर अच्छे लेकर के आना है, और टेस्ट में अच्छे नंबर आएँगे तो जेई में ऑटोमेटिकली आएँगे। नहीं, फॉर्मूले अभी बहुत सारे बाकी हैं, लेकिन अब थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके बढ़े कि सर थोड़ा प्रैक्टिस के साथ चलते हैं, है ना। हो गया, प्रूव that. करो भाई, करो, ट्राई करो।
करो। जो, जो भी दिमाग लगा सकते हो लगाओ। मैं भी कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंट नहीं हूँ रितेश की कहाँ का है, शायद स्विट्जरलैंड का था शायद।
हुआ फर्स्ट क्वेश्चन डन। अनिंदिता, इसका बेस्ट अप्रोच बताओ। रजत ने तो बता दी, गुड रजत, तुम्हारी अप्रोच तो एकदम सही है। यशराज भी सेम बता रहा है। और कोई फर्स्ट के लिए बेस्ट अप्रोच? अरे यार वो कहाँ चला गया? मृण्मय, गुड। हाँ मृण्मय, one plus cos two A is two cos square A minus one लिख दिया तुमने, दैट इज ओनली टू। हाँ अच्छा, एक one plus sine two A भी कह रहा है। चलो तुम्हारे लोगों की सबकी अप्रोच से करते हैं ना, अच्छी ऑब्जर्वेशन है। बाकी वन के साथ मुझे ऐसा लगता है कि वन के साथ बेस्ट इज कॉस, सबसे अच्छा कॉस होता है नहीं कि सर वन और कॉस को क्लब करते हैं, one plus cos two A. तो देखो फॉर्मूला मगिंग काम आया ना, plus sine two A whole square. Now as soon as I find one plus cos two A, तो by formula it is two cos square A. अब तुम समझदार हो, तुम हंड्रेड परसेंट कहोगे कि सर ये क्वांटिटी जब ए एंगल में चेंज हो गई है, है ना, अभी इस मेथड से देख लें, जब ये क्वांटिटी ए में चेंज हुई है तो इसे भी ए में चेंज करो। हम लोग सिमेट्री से ही तो क्वेश्चन करते हैं, है ना, maths is all about symmetry. तो I think you will certainly say कि सर इसे भी ए में लिखो, two sine A cos A. You are getting my point right? Now you can easily observe कि टू कॉस ए इज कॉमन, है ना, बहुत आराम से कर रहा हूं। तो it get cos A plus sine A and this whole whole square. अब तो निपट गया क्वेश्चन कि सर सब तो रट, रट पा दिया आपने। Four cos square A cos A plus sine A का होल स्क्वायर। हम तो ये तक याद रखते हैं कि what is cos A plus sine A का whole square is one plus sine two A. Life आसान है ना, है ना, जबरदस्ती लाइफ को कॉम्प्लिकेट करते हैं लोग, है ना। चलो कोई कह रहा था कि सर पहला ही स्टेप अपन one plus sine two A से करेंगे, तो चलो उसकी भी बात मान लेते हैं कि यार तुम भी सही हो। तो इफ यू गो बाय कि नहीं मैं तो वन और साइन को क्लब करूँगा, ठीक है, तो थोड़े अच्छे डिसीजंस लेते हैं ना, थोड़े अच्छे डिसीजंस। क्योंकि तुमने वन प्लस साइन पकड़ा तो तुमने डेफिनेटली इसको बोला कि sir cos A plus sine A का होल स्क्वायर, यही बोला। अब जो लोग इस एक्सप्रेशन को देख रहे हैं वो अब पता क्या बोलेंगे, they will say कि सर ये जो कॉस टू ए है ना, इसको आप cos square minus sine square लिखो। अब सभी लोग समझे भाई? I am sure you are getting my point, सही है? तो अब तो तुम छोटी क्लास की मैथ्स लगा के बोल दोगे ना कि सर ये cos A minus sine A into cos A plus sine A, तो cos A plus sine A common आ गया, cos A plus sine A common and within bracket what remains is cos A plus sine A plus cos A minus sine A, समझ गए ना? तो I again get two cos A. और फिर तुम तो समझदार हो कि सर अब इसका होल स्क्वायर कीजिए, तो I think you got the same result, है ना? तो मेरे ख्याल से तुम लोग समझ रहे हो मेरी बात को कि I am comfortable with one and cos, I am also comfortable with one and sine. अगला, अगला भी हो गया I think, है ना? अच्छा तुम कुशाग्र किसका बता रहे हो? थ्री का अभी देखना पड़ेगा कुशाग्र, है ना? थ्री का आंसर बता रहे हो ना तुम, गलत बता रहे हो यार, ग-, गलत बता दिया। आयुष तुम भी गलत, क्या बात है। अभिनव इज करेक्ट। अरे एक और सही आया, आ, अभिनव, दोबारा मत लिखना। सेकंड पार्ट भी निपटा दें यार, यहाँ तो जगह ही नहीं बची, तो अगली स्लाइड में जाना पड़ेगा। ये पता नहीं क्या ये काम क्यों नहीं कर रहा है आजकल, ये स्क्रीन छोटा क्यों नहीं हो रहा है, किसमें करना है ये, ये क्यों नहीं काम कर रहा है? अच्छा हुआ, छोटा नहीं हो रहा यार, ऐसे।
रहने दो, अच्छा रहने दो, रहने दो, टाइम भी नहीं बचा। तो एक सेकंड, मैं नेक्स्ट पेज में चल के करता हूँ, यहाँ पर सफिशिएंट स्पेस नहीं है, है ना। ये टेन की पावर फोर ही तो लिखा है, आया ही नहीं, अभी आ जाएगा। कौन सा कलर यूज करूँ यार जो हाईलाइट करे अलग? हम्म, ये करते हैं। यहाँ भी वन की लाइकिंग से कर दूँ कि सर मुझे वन और कॉस बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो one plus cos four A minus four cos two A plus two. अरे मैंने वो थ्री को वन प्लस टू तोड़ दिया। And same in denominator, one plus cos four A plus four cos two A plus two. तो समझ में आ रहा है कि two cos square A, remember कहाँ लिखा जाए, चलो स्पेस ढूंढ ढूंढ के करते हैं। Two cos square two A minus four cos two A plus two over, now in denominator two cos square two A four cos two A plus two. तो किसी को दिखाई दिया कि sir cos two A two common आके ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया, टू, टू कॉमन लो, ठीक है। तो टू कॉमन ले करके cancel, and now your numerator is what, your numerator is cos two A minus one whole square, सही, and your denominator is cos two A plus one whole square. भाई परफेक्ट स्क्वायर पहचान लिया। And now I think this is two sine square A. अरे चिंता मत करो कि सर आपने cos two A minus one लिखा है, जबकि ये one minus cos two A होना चाहिए। क्या फर्क पड़ता है, होल स्क्वायर के अंदर हो भाई, माइनस थ्री का स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर बराबर ही होते हैं, तो इसको one minus cos two A पढ़ लो। तो I think this is what, two sine square A का whole square and denominator two cos square A का होल स्क्वायर। तो मानते हो आंसर आ गया, आ गया इक्वल टू टेन की पावर फोर, सही है। क्विकली टेन सेकेंड्स वेट कर रहा हूं।
थर्ड का आंसर माइनस रूट थ्री था। चलो जल्दी से फिनिश करें, दो क्वेश्चंस और। ये क्वेश्चन तो बहुत easy, two common, four sine cube minus three sine forty. मानते हो मुझे जो फॉर्मूला याद है three sine minus four sine cube, तो कोई बात नहीं माइनस टू कॉमन ले लो। अब दिख गया कि यार ये तो साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला है। Now you will understand minus two sine three theta sine of one twenty degree, और रिडक्शन फॉर्मूला तो जानते ही हो, ठीक है। तो ये क्वांटिटी साइन सिक्सटी आ गई, अरे one eighty minus sixty minus two sine, तो answer is minus root three, this is the correct answer. अगला भी फटाफट निपटा देता हूं। अगले को दो तरीके से कर सकते हो, एक साइन थ्री ए का फॉर्मूला खोल दो, या फिर बेटर वे कि मैंने तो इसको एलसीएम ले लिया, sine three A cos A cos three A sine A over sine A cos A. तो किसी को दिखाई दिया कि अरे सर ये तो sine three A minus A बन गया, sine of A minus B, और नीचे I think I multiply by two balance कर दिया, तो I think you can see कि sine two A upon sine two A into two, तो आंसर इज टू। सही है, बाकी मुझे कोई दिक्कत नहीं है अगर तुमने सेम प्रॉब्लम को कि सर मैंने तो इसको फॉर्मूला खोल के कर दिया था, three sine minus four sine cube, इस तरह से भी कर सकते हो, divide by sine A minus, uh, four cos cube minus three cos upon cos A. तो देखो क्या आया, three minus four sine square minus four cos square प्लस थ्री, तो देख सकते हो six minus four which is two. इस तरह से भी कर सकते हैं। होमवर्क है ना, वैसे अपनी क्लास कल है ना, तो आज होमवर्क थोड़ा स्कोप कम है क्योंकि मैं प्रॉब्लम्स थोड़े कम ले पाया। अभी क्वेश्चंस दे दूँगा तो तुमको थोड़ी दिक्कत आ सकती है, तो इसलिए मैं होमवर्क आज के दिन थोड़ा कम आ पाएगा, है ना। तो तुम लोग जिसके बैकलॉग हैं वो अपने बैकलॉग रिमूव करेगा, है ना। तो क्या कर सकते हो तुम, up to sixteen I have done, है ना। चलो कोई नहीं, थोड़े से तो क्वेश्चन दे ही सकता हूँ। You can try exercise seventeen. जो क्वेश्चंस लिख रहा हूँ बस वही ट्राई करना है ना। वन, इसमें एक लैंग्वेज लिखी हुई है verify by graph and accurate measurement, तो इसका तुम्हारे लिए कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तुमको बस फाइंड द वैल्यू, बस इसके आगे कुछ नहीं करना। टू थ्री फोर फाइव सिक्स, चलो बस इतना ही करके आओ, है ना। नहीं एक सेकंड ठहरो, थोड़ा और दे देता हूँ, हटाओ। सेवन एंड एट। आज के लिए बस इतना ही होमवर्क है, ठीक है। चलो आज के दिन रेस्ट करो और अपना पुराना बैकलॉग सब क्लियर करो। चलो भाई बाय, जय हिंद।